सृष्टि के पालनकर्ता भगवान विष्णु संसार की रक्षा के लिए प्रत्येक युग में अलग अलग रूपों में पृथ्वी पर अवतरित होते हैं। भगवान विष्णु के दस अवतार बताए गए हैं। मत्स्य, कूर्म, वराह, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध, कल्कि। मत्स्य अवतार। सतयुग के आरंभ में सत्यव्रत नाम से एक विख्यात राजऋषि हुए। राजा सत्यव्रत बड़े क्षमाशील, समस्त श्रेष्ठ गुणों से संपन्न और सुख दुख को समान समझने वाले एक वीर पुरुष थे। वे पुत्र को राज्यभार सौंपकर स्वयं तपस्या करने वन में चले गए। एक दिन राजऋषि सत्यव्रत नदी में स्नान करके तर्पण कर रहे थे। इतने में ही जल के साथ एक छोटी सी मछली उनके अंजलि में आ गई। राजा ने जल के साथ ही उसे फिर नदी में डाल दिया। तब उस मछली ने बड़ी करुणा के साथ राजा से कहा, राजन, मेरी रक्षा कीजिए। आप जानते ही हैं कि जल में रहने वाले बड़े जीव अपने से छोटे जीवों को खा जाते हैं, फिर आप मुझे इस जल में क्यों छोड़ रहे हैं? राजा सत्यव्रत ने उस मछली की अत्यंत दीनतापूर्वक वाणी को सुनकर उसे अपने कमंडल में रख लिया और आश्रम ले आए। एक ही रात में वह मछली इतनी बढ़ गई कि कमंडल में उसके रहने के लिए स्थान ही नहीं बचा। तब वह राजा से बोली, राजन, अब तो कमंडल में मेरा निर्वाह नहीं हो सकता, अतः मेरे लिए कोई बड़ा सा स्थान ठीक कीजिए। तब राजऋषि सत्यव्रत ने उस मछली को कमंडल से निकालकर एक पानी के मटके में रख दिया, पर दो घड़ी में ही वह वहाँ भी बढ़कर तीन हाथ की हो गई। फिर उसने राजा से कहा, हे राजन, यह मटका भी अब मेरे लिए पर्याप्त नहीं है, अतः मुझे सुखपूर्वक रहने के लिए कोई दूसरा बड़ा सा स्थान दीजिए। राजा सत्यव्रत ने उस मछली को वहाँ से उठाकर एक बड़े सरोवर में डाल दिया, पर कुछ ही समय में उस मछली ने उस सरोवर के जल को भी घेर लिया। तब राजा ने हार कर उसे समुद्र में डाल दिया। समुद्र में छोड़े जाते समय उस लीला मत्स्य ने कहा, राजन, समुद्र में बहुत से विशालकाय प्राणी रहते हैं, वे मुझे निकल जाएँगे, अतः आप मुझे समुद्र में मत डालिए। मत्स्य रूपधारी भगवान की यह बात सुनकर राजा सत्यव्रत की बुद्धि भ्रमित हो गई। तब उन्होंने पूछा, मुझे मत्स्य रूप से मोहित करने वाले आप कौन हैं? आपने कुछ ही दिनों में अपने आकार से एक विशाल सरोवर को आच्छादित कर लिया। ऐसा पराक्रमी जीव मैंने आज तक ना देखा है, ना ही सुना है। निश्चय ही आप साक्षात सर्वशक्ति शक्तिमान, सर्वव्यापी श्री हरि हैं। हे पुरुष श्रेष्ठ, आपको नमस्कार है। कृपा करके यह बताएँ कि आपने यह मत्स्य रूप किस उद्देश्य से धारण किया है। राजा के इस प्रकार पूछने पर मत्स्य भगवान बोले, शत्रुसूदन, आज से सातवें दिन तीनों लोक प्रलय समुद्र में निमग्न हो जाएँगे। उस समय प्रलय काल की जल राशि में त्रिलोकी के डूब जाने पर मेरी प्रेरणा से तुम्हारे पास एक विशाल नौका आएगी। तो तब तुम समस्त औषधियों, छोटे बड़े सभी प्रकार के बीजों और प्राणियों के सूक्ष्म शरीरों को लेकर सप्त ऋषियों के साथ उस बड़ी नाव पर चढ़ जाना और निश्चित होकर उस जल में विचरण करना। उस समय प्रकाश नहीं रहेगा, केवल ऋषियों के दिव्य तेज का ही सहारा रहेगा। जब झंझावात के प्रचंड वेग से नाव डगमगाने लगेगी, उस समय मैं इसी रूप में तुम्हारे पास आऊँगा। तब तुम वासुकी नाग के द्वारा उस नाव को मेरे सींग में बाँध देना। इस प्रकार जब तक ब्रह्मा की रात रहेगी, तब तक मैं उस नाव को प्रलय सागर में खींचता विचरण करूँगा। उस समय तुम्हारे प्रश्न करने पर मैं उनका उत्तर दूँगा, जिनसे मेरी महिमा तुम्हारे हृदय में प्रस्फुट हो जाएगी। यह कहकर मत्स्य भगवान अंतर्ध्यान हो गए। राजऋषि सत्यव्रत भगवान के बताए हुए उस काल की प्रतीक्षा करने लगे। जब प्रलय का समय नज़दीक आया, तब सत्यव्रत अपने आश्रम के समीप आसन बिछाकर भगवान श्री हरि के ध्यान में मग्न हो गए। इतने में ही राजा ने देखा कि समुद्र अपनी मर्यादा भंग करके चारों ओर से पृथ्वी को डुबाता बढ़ रहा है। उसी समय काले मेघ समस्त आकाश को आच्छादित करके भयंकर वर्षा करने लगे। तब उन्होंने भगवान के आदेश का ध्यान किया और तभी वहीं एक बड़ी सी नाव उनके सामने आकर रुक गई। फिर राजा औषधि, बीज, प्राणियों के सूक्ष्म शरीरों को लेकर सप्त ऋषियों के साथ उस नाव पर सवार हो गए। तब सप्त ऋषियों ने प्रसन्न होकर कहा, राजन, केशव का ध्यान कीजिए, वे ही हम लोगों की इस संकट से रक्षा करेंगे। इसके बाद राजा के ध्यान करते ही श्री हरि मत्स्य रूप धारण करके उस प्रलय के जल में प्रकट हो गए। उनका शरीर स्वर्ण के समान दैदीप्यमान तथा अत्यंत विशाल था। उनके एक सिंह भी था। राजा ने पूर्व कथनानुसार उस नाव को वासुकी नाग के द्वारा मत्स्य भगवान के सींग में बाँध दिया और स्वयं प्रसन्न होकर भगवान की स्तुति करने लगे।
राजा सत्यव्रत के स्तवन करने के बाद मत्स्य रूपधारी पुरुषोत्तम भगवान ने प्रलय जल में विहार करते हुए उन्हें तत्व ज्ञान का उपदेश दिया, जो मत्स्य पुराण के नाम से प्रसिद्ध है। प्रलय के अंत में भगवान ने हयग्रीव नामक असुर को मारकर उससे वेद छीन लिए और ब्रह्मा जी को दे दिए। भगवान की कृपा से राजा सत्यव्रत ज्ञान विज्ञान से संपन्न होकर इस कल्प में वैवस्वत मनु हुए। कूर्मावतार समुद्र मंथन के समय जब मंदराचल पर्वत को मथनी बनाया गया, तब अपने विशाल आकार के कारण वो समुद्र में डूबने लगा। यह देखकर परम शक्तिमान श्री भगवान एक विशाल एवं विचित्र कश्यप का रूप धारण कर मंदराचल पर्वत के नीचे पहुंचकर कश्यप अवतार भगवान की विशाल पीठ पर आश्रय पाकर मंदराचल पर्वत ऊपर उठ गया। इतना ही नहीं, वे मंदराचल पर्वत को ऊपर से दूसरे पर्वत की भांति अपने हाथों से दबाकर स्थित हो गए। इस प्रकार समुद्र मंथन का कार्य सुचारू रूप से संपन्न हुआ। इसे ही भगवान विष्णु का कूर्म अवतार कहते हैं। वराह अवतार एक समय की बात है, ब्रह्मा जी के मानस पुत्र सनकादि ऋषिगण भगवत दर्शन की लालसा लिए बैकुंठ धाम में जा पहुँचे। वहाँ द्वार पर उन्हें हाथ में गदा लिए दो समान आयु के देवश्रेष्ठ दिखाई दिए। वे दोनों भगवान के पार्षद जय और विजय थे। जय विजय सनकादि का मार्ग रोक कर खड़े हो गए। यह देखकर सनकादि क्रुद्ध हो गए और उन दोनों द्वारपालों को श्राप देते हुए कहा, तुम भगवान वैकुंठनाथ के पार्षद हो, किंतु तुम्हारी बुद्धि अत्यंत मंद है। तुम अपनी भेद बुद्धि के दोष से इस वैकुंठ लोक से निकलकर उन पाप योनियों में जाओ जहाँ काम क्रोध लोभ रहते हैं। सनकादिक के श्राप से व्याकुल होकर जय विजय उनके चरणों में लौटकर क्षमा प्रार्थना करने लगे। इधर जैसे ही भगवान पद्मनाभ को विदित हुआ कि उनके पार्षदों ने सनकादिक का अनादर किया है, वे तुरंत लक्ष्मी सहित वहाँ पर पहुँच गए। भगवान को स्वयं वहाँ देखकर सनकादिक की विचित्र दशा हो गई। वे तुरंत भगवान को प्रणाम करके उनकी स्तुति करने लगे। तब भगवान सनकादिक की प्रशंसा करते हुए बोले, ये जय विजय मेरे पार्षद हैं, इनके आप, इन्होंने आपका अपराध किया है, आपने इन्हें दंड देकर उचित ही किया है। ब्राह्मण मेरे परम आराध्य हैं। मेरे अनुचरों के द्वारा आप लोगों का जो भी अनादर हुआ है उसे मैं अपने द्वारा ही किया हुआ मानता हूँ। मैं आप लोगों से प्रसन्नता की भिक्षा माँगता हूँ। सनकादि ने प्रभु की अर्थपूर्ण और गंभीर वाणी को सुनकर उनका गुणगान करते हुए कहा, हे लक्ष्मीपति, आप सत्व गुण की खान और सभी जीवों के कल्याण के लिए सदा उत्सुक रहते हैं। हमने क्रोधवश इन्हें श्राप दे दिया। इसके लिए हमें ही दंडित करें। हमें सहर्ष स्वीकार है। दया में प्रभु ने सनकादि से अत्यंत स्नेहपूर्वक कहा, आप सत्य समझिए, आपका यह श्राप मेरी ही प्रेरणा से हुआ है। ये दैत्य योनि में जन्म तो लेंगे, पर क्रोधावेश से बढ़ी हुई एकाग्रता के कारण शीघ्र ही मेरे पास लौट आएँगे। सनकादि ऋषियों ने प्रभु की अमृत वाणी से प्रसन्न होकर उनकी परिक्रमा की और वहाँ से प्रस्थान कर गए। सनकादिक के जाने के बाद प्रभु ने जय विजय से कहा, तुम लोग निर्भय होकर जाओ, तुम्हारा कल्याण होगा। मैं सर्वसमर्थ होकर भी ब्रह्म तेज की रक्षा चाहता हूँ। यही मुझे अभिष्ट है। दैत्य योनि में मेरे प्रति अत्यधिक क्रोध के कारण तुम्हारी जो एकाग्रता होगी, उससे तुम इस श्राप से मुक्त होकर कुछ ही समय में मेरे पास वापस लौट आओगे। लीला में प्रभु की लीला का रहस्य देवताओं और ऋषियों को भी समझ में नहीं आता तो मनुष्यों की तो बात ही क्या है। प्रभु की इसी लीला के फलस्वरूप तपस्वी कश्यप मुनि जब सूर्यास्त के समय संध्या पूजन में लगे थे, उसी समय उनकी पत्नी दक्ष पुत्री दिति उनके समीप पहुंचकर संतान प्राप्त करने की कामना व्यक्त करने लगी। महर्षि कश्यप ने उनकी इच्छा पूर्ति का आश्वासन देते हुए असमय की ओर संकेत किया, पर दिति के हट के आगे उनकी एक न चली। बाद में महर्षि कश्यप ने दिति देवी से कहा, तुमने चतुर्विध अपराध किया है। एक तो कामासक्त होने के कारण तुम्हारा चित्त मलिन था, दूसरे वह असमय था, तीसरे तुमने मेरी आज्ञा का उल्लंघन किया है और चौथे तुमने रुद्र आदि देवताओं का अनादर किया है। इस कारण तुम्हारे गर्भ में दो अत्यंत अधम क्रूर कर्मा पुत्र उत्पन्न होंगे। उनके कुकर्मों एवं अत्याचारों से महात्मा पुरुष शुद्ध और धरती व्याकुल हो जाएगी। वे इतने पराक्रमी और तेजस्वी होंगे कि उनका वध करने के लिए स्वयं नारायण दो अलग अलग अवतार ग्रहण करेंगे। दिति देवी कश्यप मुनि की बात सुनकर चिंतित हो गई, पर उन्हें इस बात का संतोष था कि उनके पुत्रों की मृत्यु स्वयं नारायण के हाथों होगी, जिससे उनका कल्याण हो जाएगा। समय आने पर दिति ने दो, दो जुड़वा पुत्रों को जन्म दिया। उन दैत्यों के धरती पर पैर रखते ही पृथ्वी, आकाश और स्वर्ग में अनेक उपद्रव होने लगे। वे दोनों दैत्य जन्म लेते ही पर्वताकार और परम पराक्रमी हो गए। प्रजापति कश्यप ने बड़े पुत्र का नाम हिरण्यकश्यप और छोटे पुत्र का नाम हिरण्याक्ष रखा। दोनों भाइयों में बड़ी प्रीति थी। दोनों एक दूसरे से अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रेम करते थे।
दोनों ही महाबलशाली, अमित पराक्रमी और आत्मबल संपन्न थे। दोनों भाइयों ने युद्ध में देवताओं को पराजित करके स्वर्ग पर अधिकार कर लिया। एक बार हिरण्याक्ष ने सोचा, मृत्युलोक में रहने वाले पुरुष पृथ्वी पर रहकर यज्ञ पूजन आदि करेंगे, जिससे देवताओं का बल और तेज बढ़ जाएगा। यह सोचकर उसने पृथ्वी को रसातल में ले जाकर छिपा दिया। यह देखकर सृष्टि के रचयिता ब्रह्मा जी बहुत दुखी हुए और उन्होंने भगवान श्री हरि का ध्यान किया। अंतर्यामी भगवान विष्णु की स्मृति होते ही ब्रह्मा जी के नासिका से अंगूठे के बराबर एक श्वेत वराह शिशु निकला। विधाता उसकी ओर आश्चर्य से देख ही रहे थे कि तत्काल विशाल हाथी के बराबर हो गया, फिर देखते देखते पर्वताकार हो गया। उन यज्ञ मूर्ति वराह भगवान का गर्जन चारों तरफ़ गूंजने लगा। वे घुरघुराते हुए, गरजते हुए मदमस्त हाथी के समान लीला करने लगे। उस समय मुनिगण प्रभु की प्रसन्नता के लिए उनकी स्तुति कर रहे थे। भगवान स्वयं यज्ञ पुरुष हैं, तथापि सूकर रूप धारण करने के कारण अपनी नाक से सूंघ कर पृथ्वी का पता लगा रहे थे। उनकी दाढ़ें बहुत कठोर थी और त्वचा पर कड़े कड़े बाल थे। इस प्रकार वे बड़े क्रूर जान पड़ते थे, पर अपनी स्तुति करने वाले मुनियों की ओर बड़ी सौम्य दृष्टि से निहारते हुए उन्होंने जल में प्रवेश किया। भगवान वराह बड़े वेग से जल को चीरते हुए रसातल में जा पहुँचे। वहाँ उन्होंने पृथ्वी को देखा और अपने दाढ़ों से पृथ्वी को उठाकर रसातल से बाहर निकले। जल से बाहर निकालकर वे पृथ्वी को निर्दिष्ट स्थान पर स्थापित कर ही रहे थे कि हिरण्याक्ष वहाँ पहुँच गया। उसने वराह भगवान को युद्ध की चुनौती दी। इसके बाद हिरण्याक्ष और वराह भगवान के बीच भयंकर संग्राम हुआ। इस युद्ध में वराह भगवान ने खेल ही खेल में हिरण्याक्ष का वध कर दिया। इसके साथ ही देवतागण वराह भगवान की स्तुति करने लगे। फिर प्रभु ने वैष्णवों के हित के लिए कोकामुख तीर्थ में वराह रूप का त्याग कर दिया। पृथ्वी के उसी पुनः प्रतिष्ठा काल से श्वेत वाराह कल्प की सृष्टि प्रारंभ हुई। नरसिंह अवतार अपने प्रिय भाई हिरण्याक्ष के वध से संतप्त होकर हिरण्यकश्यप दैत्यों और दानवों को अत्याचार करने की आज्ञा देकर स्वयं मंदराचल पर्वत पर चला गया। उसके हृदय में वैर की आग धधक रही थी, अतः वह भगवान विष्णु से बदला लेने के लिए ब्रह्मा जी की घोर तपस्या करने लगे। इधर हिरण्यकश्यप को तपस्या में रथ देकर देवराज इंद्र ने दैत्यों पर चढ़ाई कर दी। दैत्यगण राजा विहीन होने के कारण युद्ध में पराजित हुए और भागकर पातालोक में शरण ली। इंद्र ने राजमहल में प्रवेश कर कर हिरण्यकश्यप की पत्नी कयाधु को बंदी बना लिया। उस समय वह गर्भवती थी।
इसलिए इंद्र उसे साथ लेकर अमरावती की ओर जाने लगे। रास्ते में उनकी देव ऋषि नारद से भेंट हो गई। नारद जी ने कहा, देवराज इसे कहाँ लेके जा रहे हैं? इंद्र ने कहा, देव ऋषि, इसके गर्भ में हिरण्यकश्यप का अंश है, उसे मारकर इसे छोड़ दूँगा। यह सुनकर नारद जी ने कहा, देवराज, इसके घर में बहुत बड़ा भगवत भक्त है, जिसे मारना तुम्हारी शक्ति के बाहर है, अतः इसे छोड़ दो। नारद जी के कथन का मान रखते हुए इंद्र ने कयाधु को छोड़ दिया और अमरावती चले गए। नारद जी कयाधु को अपने आश्रम पर ले आए और उससे बोले, बेटी, तुम यहाँ पर सुखपूर्वक निवास करो जब तक तुम्हारा पति तपस्या से लौट कर नहीं आ जाता। समय होने पर कयाधु ने एक पुत्र को जन्म दिया जिसका नाम प्रहलाद रखा गया। इधर हिरण्यकश्यप की कठोर तपस्या से ब्रह्मा जी प्रसन्न हो गए और उसे मन चाहा वर मांगने को कहा। यह सुनकर हिरण्यकश्यप बोला, प्रभु, यदि आप मुझे अभिष्ट वर देना चाहते हैं तो ऐसा वर दीजिए कि आपके बनाए हुए किसी भी प्राणी से, चाहे वह मनुष्य हो या पशु, देवता हो या दैत्य अथवा ना, किसी से भी मेरी मृत्यु ना हो। भीतर बाहर, दिन में या रात में, अस्त्र से शस्त्र से, पृथ्वी या आकाश में कहीं भी मेरी मृत्यु ना हो। युद्ध में कोई मेरा सामना ना कर सके। मैं समस्त प्राणियों को एक क्षत्र सम्राट हूँ। ब्रह्मा जी के हिरण्यकश्यप को मुंह मांगा वरदान देकर अंतर्ध्यान हो गए। हिरण्यकश्यप वापस अपनी राजधानी आया। कयाधु भी नारद जी के आश्रम में राजमहल में आ गई। इसके बाद हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद के शिक्षा की व्यवस्था की। धीरे धीरे प्रहलाद की आयु बढ़ने के साथ ही उसकी भगवत भक्ति बढ़ने लगी। एक दिन हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को गोद में उठाकर पुचकारते हुए कहा, बेटा, अपनी पढ़ी हुई अच्छी बात मुझे सुनाओ। तब प्रहलाद ने भगवान और भगवत भक्ति की प्रशंसा की। यह सुनते ही हिरण्यकश्यप क्रोध से आग बबूला हो गया और उसने प्रहलाद को अपनी गोदी से नीचे पटक दिया और असुरों को उसे मार डालने की आज्ञा दी। फिर तो असुरों ने प्रहलाद का काम तमाम करने के लिए अनेकों उपाय किए, पर वह ईश्वर की कृपा से बच जाता। किसी भी उपाय से असुर प्रहलाद का बाल बांका भी नहीं कर पाए। एक दिन गुरु पुत्रों के शिकायत करने पर हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को राज दरबार में बुलाया और तरह तरह से डराने लगे। फिर उन्होंने कहा, रे दुष्ट, जिसके बल पर तू इतनी बहकी बहकी बातें करता है, तेरा वह ईश्वर कहाँ है? यदि वह सर्वत्र है तो मुझे इस खंबे में क्यों नहीं दिखाई पड़ता? तब प्रहलाद ने कहा, मुझे तो वे प्रभु खंबे में भी दिखाई पड़ते हैं। यह सुनकर हिरण्यकश्यप क्रोध के मारे स्वयं को संभाल नहीं सका और हाथ में तलवार लेकर सिंहासन से कूद पड़ा और बड़े जोर से उस खंबे में एक घूंसा मारा। उसी समय उस खंबे से भयंकर शब्द हुआ और उस खंबे को तोड़कर एक विचित्र प्राणी बाहर निकलने लगा, जिसका आधा शरीर सिंह का और आधा शरीर मनुष्य का था। यह भगवान श्री हरि का नरसिंह अवतार था। उनका रूप बहुत भयंकर था।
उनकी तपाए हुए सोने के समान पीली पीली आँखें थी। उनकी दाढ़ें बड़ी विकराल थी और वे भयंकर शब्दों से गर्जन कर रहे थे। उनके निकट जाने का साहस किसी में नहीं हो पा रहा था। यह देखकर हिरण्यकश्यप सिंहनाद करता हुआ हाथ में गदा लेकर नरसिंह भगवान पर टूट पड़ा। तब भगवान श्री हिरण्यकश्यप के साथ कुछ देर तक युद्ध लीला करते रहे और अंत में उसे झपट कर दबोच लिया और उसे सभा के दरवाजे पर ले जाकर अपनी जांघों पर गिरा लिया और खेल ही खेल में अपने नखों से उसके कलेजों को फाड़कर उसे पृथ्वी पर पटक दिया। फिर वहाँ उपस्थित अन्य असुरों और दैत्यों को खदेड़ खदेड़ कर मार डाला। उनका क्रोध बढ़ता ही जा रहा था। वे हिरण्यकश्यप की ऊँची सिंहासन पर विराजमान हो गए। उनकी क्रोधपूर्ण मुखाकृति को देखकर किसी को भी उनके निकट जाने का साहस नहीं था। हिरण्यकश्यप की मृत्यु का समाचार सुनकर उस सभा में ब्रह्मा, इंद्र, शंकर, सभी देवगण, ऋषि मुनि, सिद्ध, नाग, गंधर्व आदि पहुँचे और थोड़ी दूर पर स्थित होकर सभी ने अंजलि बांधकर भगवान की अलग अलग से स्तुति की, पर नरसिंह का क्रोध शांत नहीं हुआ। तब देवताओं ने माता लक्ष्मी को उनके निकट भेजा, पर भगवान के उग्र रूप को देखकर वह भी भयभीत हो गई। तब ब्रह्मा जी ने प्रहलाद से कहा, बेटा, तुम्हारे पिता पर ही तो भगवान क्रुद्ध हुए, अब तुम ही जाकर उनको शांत करो। तब भगवान, तब प्रहलाद भगवान के समीप जाकर हाथ जोड़कर साष्टांग भूमि पर लौट गए और उनकी स्तुति करने लगे। एक नन्हे बालक को अपने चरणों में पड़ा देखकर भया भगवान दयाद्र हो गए और प्रहलाद को गोद में उठाकर प्रेम पूर्वक बोले, वत्स प्रहलाद, तुम्हारे जैसे एकांत प्रेमी भक्त को यद्यपि किसी वस्तु की अभिलाषा नहीं रहती, पर फिर भी तुम केवल एक मनवंतर तक मेरी प्रसन्नता के लिए इस लोक में दैत्य अधिपति के समस्त भोग स्वीकार कर लो। भोग।